तो हलो गाइज आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGU University मीरपूर रेवाडी के उपर यानि कि यार यह एक बहुत ही फेमस उनिवस्टी है जो की हरियाना के अंदर है रेवाडी के अंदर है तो यह आज इस वीडियो में हम इसके यहाँ पर जो एडमिसंस हैं 2020 के उनके बात करने वाले हैं यहाँ पर UZ और PZ दोनों ही कोर्षिज के जो एडमिसंस है उनका जो स्कैडिल है वो जारी कर दिया गया है तो चले गाइज बात करते हैं कि कैसे यहाँ पर किन-किन कोर्षिज के एडमिसंस हो रहे हैं क्या important dates रहेंगी और कैसे आपके एडमिसंस होने वाले हैं तो चले गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हो एक मैं आपको वीव दिखा देता हूँ उनिवस्टी का यहाँ पर आप देख सकते हो अब मैं बात करता हूँ उस नोटिस की जो यहाँ पर जारी किया गया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह है वो नोटिस जिसके अंदर सारी की सारी डिटे प्रोग्राम्स यानि कि सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि सभी के लिए यहां पर online admission होने वाले हैं यानि कि आपको online apply करना है अब बात करते हैं कौन-कौन से courses के लिए यहां पर admissions हो रहे हैं तो यहां पर देखिए MA English, MA Hindi, इसके बाद यहां पर side में देखेंगे आप MS योगा है इसके नीचे आज ही यह M.com Second Year Program जो यहां पर है दो साल का MBA, Bachelor of Water Management and Catering Technology, M.com Five Year Integrated, MSC Economics, MA History, MA Political Science, Master of Social Work, इसके बाद MSC Mathematics और MSC Mathematics with Computer Science, MSC Chemistry, MSC Physics, MSC Psychology ठीक है अब चलिए गाईज स्क्रोल करते हैं नीचे की तरफ और फिर देखते हैं और भी जो यहां पर courses हैं साथ ही साथ कुछ details दे गई हैं important dates के regarding तो चलिए मैं इसको scroll करता हूँ नीचे की तरफ और फिर देखते हैं तो यहां पर देखिए MSC Physics तक हो गया था इसके बाद देखिए MSC Geography है, MSC Environmental Science है, MSC Botany है, Geology है, Biotechnology है, MC यह है गाईज ठीक है और यहां पर BTEC CSC है, BTEC CSC Lateral Entry है और LB 3 Year है ठीक है, यानि कि यहां पर जो एक लोग का कोर्स होता है, LLB वो भी यहां पर है, तो यह जो कोर्स हैं guys, इनके लिए यहां पर जो एडमिसंस हैं, उस स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है, तो सबसे पहले आपको कोर्स समझ में आ गए, अब देखते हैं important dates के regarding, तो यहां पर द सबस्त से लेकर, यहां पर आप 21 सितंबर तक register कर सकते हैं, ठीक है, यानि कि 21 सितंबर तक आप इन कोर्स के लिए register कर सकते हैं, इसके बाद बात करते हैं, एमकोम owners 5 year integrated और यहां पर जो hotel management का कोर्स है, उसके लिए यहां पर 18 तारिक से form निकल चुके हैं, जो कि आप 1 सितंबर तक भर सकते हैं ठीक है तो यह यहाँ पर आप जल्दी से जल्दी कीजिए क्योंकि एक सितंबर भाई आने वाला है इसके बाद हम बात करें और अधर प्रोग्राम्स यानि कि अब जितने भी कोर्स बच गए इनको छोड़के कि इसको मैं बात करूँ कहां पर आपको रजिस्टर करना है तो वो यहां पर रहेगा www.isu.ac.in यह इनकी ओफीशल वेबसाइट है जहां पर आपको रजिस्टर करना है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अब गाईज यहां पर हम डाउनलोड करते हैं प्रोस्पे साइट पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है लेकिन गाईज एक बार आप इसको पड़ लें ताकि आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाए तो चलिए गाईज यहां पर मैं इंपोटेंट जो पॉइंट्स होंगे उनकी उपर आपका ध्यान एक बार ले जाना चाह बीटेक ठीक है इसके बाद यहां पर जो ग्रेजवेशन वाले हैं वो ललबी में हिंदी इंगलिस इस्ट्री पॉलेटिकल साइंस एमसी एंबीए एमकॉम टू इयर और बाय टेकनलोजी बोटनी केमेस्ट्री एकोनोमिक्स मैथमेटिक्स ठीक है फीजिक्स साइकलोजी यो कैमपस है और यहां पर क्या-क्या इसकी खासियत है तो आप सब यह पढ़ सकते हैं डाउनलोड गरके मैंने आपको बताई दिया है इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा और इसको प्रोस्पेक्ट्स को आपको एक बार जरूर यार पढ़ना है ठीक ठीक है चलते हैं स्क्रोल करते हैं हा घाईज यहां पर देखें यहां पर दिया है कोर्स ओफ़र्ड और उनकी ऐलिजिबिलिटी और सीट्स ठीक है तो सबसे पहले देखी एमकोम है वो यहां पर दो साल का है उसके अंदर 60 सीट है और मोड ओफ ऐडमिशन है वो एंट्रण् इंटरंस की तयारे स्टार्ट कर दीजिए इसके बाद बात करें eligibility की तो यहाँ पर 50% है journal के लिए और 47 है और जो categories बच गई उनके लिए और eligibility है वो लगबग same है सभी courses की ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हो मैं आपको seats और जल्दी जल्दी course और इनका यहाँ पर जो admission mode है वो बता देता हूँ इसके बाद देखी M.com यहाँ पर जो 5 year का integrated course है ठीक है इसमें भी आपकी 60 seat है और entrance test ही होने वाला है इसके बाद MBA में यहाँ पर 60 seat है और entrance test ही होने वाला है ठीक है इसके बाद guys हम यहाँ पर बात करें बैचलर of hotel management है इसमें यहाँ पर merit based admission होगा एक यह course है जिसमें merit based admission है और 60 seat है आपकी यहाँ पर आप eligibility देखेंगे तो वही यह लगभग same ही ठीक है इसके बाद हम आगे बात करेंगा इस तो यहाँ पर आता है MA English जिसमें 60 seat है और entrance test ही आपका होने वाला है इसके बाद हम बात करें MA Hindi तो उसमें भी यहाँ पर आपकी 60 seat है और आपका entrance test होने वाला है इसके बाद हम बात करें MA mathematics तो entrance test होगा और 50 seat है ठीक है इसके बाद हम बात करें MA mathematics with computer science तो entrance test आपका होगा और 40 seat है आपकी MA physics में 20 seat है guys और entrance test लिया जाएगा ठीक है इसके बाद हम बात करें MA chemistry सबसे यहाँ पर तफ competition रहेगा इसी में रहेगा 60 seat है और entrance test आपका होगा MA geology में भी entrance test होगा 20 seat है MSE botany में भी यहाँ पर entrance test होगा और 20 seat है और eligibility देखते रहना अपनी ठीक है MSE biotechnology में यहाँ पर 20 seat है entrance test आपका होगा इसके बाद MA history में भी entrance test होगा और 60 seat है इसके बाद guys यहाँ पर मैं बात करूँ आगे MSE economics है उसमें आपकी 40 seat है guys और यहाँ पर उसमें भी आपका entrance test होने वाड़ा है MSE political science में भी entrance test होने वाड़ा है 60 seat है इसके बाद यहाँ पर देखे master of social work में भी entrance test होगा 20 seat है इसके बाद यहाँ पर MSE yoga है उसमें भी entrance test होगा और 30 seat है ठीक है तो यह यहाँ पर courses थे और उनकी details थे यहाँ एक और रह गया B Pharmacy इसमें यहाँ पर 60 seat है और admission जो होगा वो यहाँ पर आपका हरियाना State Technical Education Society पंचकुला जो है वो बताएगी कि भई कैसे क्या admission होगी ठीक है तो उसके उपर एक अलग वीडियो बना देंगे यानि कि यार यहाँ पर जो HSTS की counselling है उसके दुबारा यहाँ पर आपके admission होगी कहने का मतलब यह है ठीक है इसके बाद हम बात करें B Pharmacy Second Year Lateral Entry है उसका भी ऐसे है इसके बाद BTEC जो है उसमें भी यहाँ पर आपके 60 seat है और admission है इसके बाद हम बात करें यहाँ पर BTEC CSC Third Semester Lateral Entry है वो यहाँ पर academic merit रहेगी इसके बाद हम गाईज यहाँ पर बात करें MCA है उसमें भी entrance test होने वाड़ा है यानि कि यार कहने का मतलब यह है कि सबसे ज़्यादा जो courses है उनमें यहाँ पर entrance test ही होगा ठीक है यहाँ पर देखे एक चीज लिखी हुई है बी फार्मेसी लीट प्रोग्राम्स रन बाइदा डिपार्टमेंट ओफ फार्मासिटिकल साइंस सेल बी मेड बाइदा हरियाना स्टेट टेकनिकल एजुकेशन सोसाइटी पंचुकुला यानि क्यार कहने का मतलब यह है कि आपके जो भी फार्मेसी के अडिमिसंस होंगे वो आपके यहाँ पर जो हरियाना स्टेट टेकनिकल एजुकेशन सोसाइटी पंचुकुला है उसकी गाइदलाइन्स के अकोडिंग होने वाले है ठीक है तो उसके उपर एक अलग वीडियो है यहाँ पर the candidates will be required to submit the hard copy of the application form along with the relevant documents and testimonials in the office of the concerned department within 3 days from the last date of submitting the application form ठीक है यानि कि जो courses आप select कर रहे हो अगर वो यहाँ पर merit-based admission वाला course है तो आपको क्या करना है registration करवाना है बार किसी भी cyber cafe से उसके बाद registration वैसे सभी को करवाना है चाहिए वो entrance test हो या फिर merit-based वाला ठीक है लेकिन जो इनके यहाँ पर merit-based admission होने है उनको जो यहाँ पर print-out है वो university campus में जाके जमा करवाना है कहने का मतलब यह है ठीक है entrance वालों को कुछ नहीं करना उनको सिर्फ registration करना है उसके बाद entrance test देना है उसके बाद आगे की process रहेगी लेकिन जो merit-based है उनको अपना registration form और documents हो जमा करवाने है ठीक है जब आगे चलते हैं स्क्रोल करके और देखते हैं कि आगे क्या दिया गया है तो यहाँ पर फि BC यहाँ पर जो category के students है उनके लिए 500 रुपे और जो यहाँ पर categories बच गई उनके लिए 1000 रुपे ठीक है तो यह यहाँ पर आपकी fees दी गए registration की और यह जो dates थी इनके उपर एक अलग से वीडियो मैं बना दूँगा और वैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ लेकिन यहाँ पर एक अलग से मैं वीडियो बना दूँगा आप चैनल को subscribe रख की है आपको सारे information मिलती रहेगी ठीक है इसके बाद reservation policy के उपर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसको पढ़ सकते हो प्रोस्पेक्टरस का जो link है आपको description में मिल जाएगा इसके बाद हम आगे चलते हैं गाईज और यहाँ पर एक बात मैं आपको और बता दूं गाईज यहाँ पर देखें सीट्स आ गई है कि किसके अतिकरी में कितनी सीट्स हैं तो यह भी आप यहाँ पर खुद देख सकते हो भाई मैं अगर बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो है तो आप यह पूरा देख सकते हो स्क्रीन सोट ले सकते हो वैसे प्रोस्पेक्टस का जो लिंक आपको डिस्क्रिश्ट में मिल जाएगा उसको डाउनलोड करना है और अच्छे से एक बार भाई सभी को पढ़ना है ठीक है मैं कहा रहा हूं यह बात एक पढ़ लेना इसके एंटरंस होगा वरना मेरिट बेस ही अडिमिशन हो जाएंगे कहने का मतलब क्या है कि वह जैसे साथ सीट है और तो रजिस्ट्रेशन है वह सिर्फ 50 स्टूडेंट्स ने किया तो फिर एंटरंस लेने का क्या फाइदा लेकिन अगर यहां पर उल्टा हो गया सीट पचास है और रजिस्ट्रेशन सीट से जादा है जैसे कि माली यह जादा है तो यहां पर फिर एंटरंस होगा कहने का मतलब यह है ठीक है यानिकि मैं आपको बता रहा हूं कि बहुत जल्दी आपको जादा नहीं बता रहा एंटरंस की डेट्स के उपर एक अलग वीडियो आएगी औ और यहां पर स्लेबस भी उसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस कोर्स के लिए क्या स्लेबस रहने वाला है एंटरंस एक्जाम का तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बहुत जल्दी आपको वीडियो मिलने वाली है और वो सब कुछ इसमें दिया हु तो एक बार आप खुद भी यहां से देख लेना वीडियो लंबी हो गई इसलिए इस वीडियो में ज्यादा नहीं बता रहा वैसे वीडियो में जरूर बनाऊंगा ठीक है तो आप टैंसन ना लें अगर आप यहां पर पढ़ सकते हैं तो पढ़ लें वरना बहुत जल्दी आपके सामने पेस कर दी जाए तो विश यू ओल दा बेस्ट फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद जैवार्थ